नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का Today Talk के इस वीडियो में। तो दोस्तों इस वीडियो में हम राजस्थान वनरक्षक भर्ती परीक्षा 2013 के पेपर का सेकंड पार्ट कवर करने वाले हैं। इस पार्ट में हम 51 से लेके 100 क्वेश्चन कवर करेंगे और लास्ट वीडियो में यानी पार्ट फर्स्ट में हमने 1 से लेके 50 क्वेश्चन कवर किए थे। इससे पहले आपको बताना चाहूँगा 2016 की भर्ती के दोनों पेपर वनपाल और वनरक्षक पर मैं वीडियो बना चुका हूं। अगर किसी ने नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वो वीडियो आप ज़रूर देख लेना। साथ ही दोस्तों आपके लिए मैंने इस चैनल पर वनरक्षक और वनपाल के नाम से एक प्लेलिस्ट बनाई है, उसमें आपको इस भर्ती से संबंधित सभी वीडियो मिल जाएंगे, जैसे कि syllabus, best book, eligibility criteria, physical test में क्या होगा, ये सभी बातें मैंने बताई है। तो अगर किसी को देखना हो तो प्लेलिस्ट में आप जाकर वीडियो चेक कर सकते हैं। काफ़ी बच्चों ने बोला था कि सर आप old paper की पीडीएफ, नोट्स वगैरह हमें प्रोवाइड करवाइएगा, आप एक टेलीग्राम का चैनल बना लीजिएगा, वहाँ हम ऐड हो जाएंगे। तो दोस्तों मैंने फाइनली टेलीग्राम का चैनल है वो बना लिया है और उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। वहाँ पर मैं आपको MCQ, important notes, PDFs provide करवाऊँगा, तो लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप ज्वाइन कर लेना, काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है। साथ ही दोस्तों कुछ बच्चों ने डिमांड की थी कि सर आप वीकली करंट अफेयर्स का एक वीडियो लेकर आइए, तो उस पर अभी काम चल रहा है। डेफिनेटली वनरक्षक और वनपाल की भर्ती के लिए आपको मैं करंट अफेयर्स के वीडियो अवेलेबल करवाने की कोशिश करूँगा। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाले हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब दोस्तों देख लेते हैं पार्ट 251 से जो भी क्वेश्चन पूछे गए थे 2013 की भर्ती में। दोस्तों 51 क्वेश्चन पूछा गया था, कृष्ण मृग किस अभ्यारण्य में पाए जाते हैं? ऑप्शन है नाहरगढ़ में, जमुआ रामगढ़ में, सरिस्का में या फिर ताल छापर में। तो दोस्तों इसका सही आंसर आपको बताना है। इसका सही आंसर हो जाएगा ताल छापर के अंदर कृष्ण मृग यानी कि काले हिरण पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राजस्थान का वन क्षेत्र का प्रतिशत बताना है। तो राजस्थान का वन क्षेत्र का जो प्रतिशत 9.57% है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, रेड डाटा बुक में किन के नाम लिखे जाते हैं? पूर्व प्रधानमंत्रियों के, पूर्व राष्ट्रपतियों के, राज्यपालों के या फिर संकटग्रस्त एवं विलुप्त प्राय प्रजातियों के। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संकटग्रस्त और विलुप्त प्राय प्रजातियों के जो नाम है वो रेड डाटा बुक के अंदर लिखे जाते हैं।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था, बायोडीजल निम्न में से किस प्रजाति के पौधों से प्राप्त किया जाता है? ऑप्शन है विलायती बबूल, सफेदा, रतनजोत या फिर अलसी। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा रतनजोत के पौधे से बायोडीजल है वो प्राप्त किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन सी फसल औषधीय नहीं है? ऑप्शन नंबर ए अश्वगंधा, इसबगोल, सफेद मूसली या फिर मोलसरी। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो तीनों है ये औषधीय फसल है, लेकिन जो मोलसरी है ये औषधीय फसल नहीं है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्नांकित में से कौन सा उत्पाद चीनी उद्योग का सहायक उत्पाद है? ऑप्शन है खोई, रसमेले, सीरा या फिर ये सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सीरा जो है ये चीनी उद्योग का सहायक उत्पाद है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, ग्रीन हाउस गैस की प्रमुख गैस कौन सी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों carbon dioxide green house gas की प्रमुख गैस है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत दोस्तों न्यूटन ने प्रतिपादित किया था। तो ऑप्शन नंबर सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सोलहवें एशियाई खेल में बजरंग लाल ताकर ने किस खेल में स्वर्ण पदक जीता था? रोइंग, मुक्केबाजी, डिस्कस थ्रो या फिर कुश्ती। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों रोइंग। रोइंग के अंदर इसने स्वर्ण पदक जीता था। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, भारत की भाषाओं का उल्लेख संविधान की किस सूची के अंदर किया गया है? जितनी भी भाषाएं संविधान में लिखी गई है उनका उल्लेख कौन सी सूची में है? तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा आठवीं सूची के अंदर। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राज्यों में राज्यपाल की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? तो राज्यपाल की नियुक्ति दोस्तों राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। फिर पूछा गया था, देश का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान सबको पता होना चाहिए, भारत रत्न है। ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, दीन ए इलाही की शुरुआत किसके शासनकाल में की गई थी? तो दीन ए इलाही की शुरुआत अकबर के शासनकाल में की गई थी। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अग्निशमक के रूप में किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो दोस्तों अग्निशमक के रूप में कार्बन डाइऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा। इसके बाद पूछा गया था, वर्ष 2012 के ओलंपिक खेल का आयोजन कहां पर हुआ था? ये उस टाइम का करंट का क्वेश्चन है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों लंदन के अंदर 2012 के ओलंपिक गेम्स करवाए गए थे। दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक ज़रूर करना और अपने मोबाइल के किसी भी एक एजुकेशनल ग्रुप में या अपने फ्रेंड सर्कल में इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिएगा, ताकि वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास पहुंच सके और अपनी जो फैमिली है वो थोड़ी इंक्रीज़ हो सके।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जयपुर फुट क्या है? जयपुर फुट क्या है? खिलौना, बीमारी, कृत्रिम अंग या फिर सेना का अंग। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों कृत्रिम अंग। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, थेवा कला राज्य के किस जिले की पहचान है? तो थेवा कला राजस्थान में जो प्रतापगढ़ जिला है इसकी पहचान है थेवा कला। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राजस्थान में नमक उत्पादन कहाँ होता है? तो राजस्थान के अंदर नमक उत्पादन वाला क्षेत्र बताना है, लूणकरणसर, सांभर झील, झालावाड़ या फिर बारां। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा सांभर झील में नमक उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, चांद बावड़ी कहाँ पर स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों आभानेरी के अंदर चांद बावड़ी स्थित है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, ऐतिहासिक हल्दी घाटी का युद्ध कब लड़ा गया था? I think सबको पता होना चाहिए कि हल्दी घाटी का ऐतिहासिक युद्ध कब लड़ा गया था, 1576 में। सी इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, देश की पहली रेलगाड़ी 1853 में कहाँ चलाई गई थी? ऑप्शन है मुंबई से पुणे, अहमदाबाद से बड़ौदा, मुंबई से थाने या फिर मद्रास से रामेश्वरम। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मुंबई से थाने तक पहली रेलगाड़ी 1853 में चलाई गई थी। दोस्तों कमेंट में जरूर बताना कि आपको इनमें से कितने क्वेश्चनों का सही सही आंसर आ रहा था। ऑनेस्टली आप ये बात जरूर बताना। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में से कौन भेड़ की एक नस्ल है? मुर्रा, थारपारकर, मगरा या फिर नागौरी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों मगरा जो है ये एक भेड़ की नस्ल है, बाकी सभी गाय की नस्ल है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राजस्थान के जलियांवाला बाग के नाम से विख्यात स्थान मानगढ़ धाम किस जिले के अंदर है? मानगढ़ को दोस्तों राजस्थान का जलियांवाला बाग कहा जाता है और ये धाम कहाँ पर स्थित है ये आपसे पूछा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बांसवाड़ा के अंदर, सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राजस्थान में स्थापित भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान आईआईटी कहाँ पर स्थित है? तो राजस्थान के अंदर आईआईटी कहाँ पर स्थित है, इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी जोधपुर के अंदर। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, अढ़ाई दिन का झोंपड़ा कहाँ पर स्थित है? तो अढ़ाई दिन का झोंपड़ा आप सभी को पता होना चाहिए अजमेर के अंदर स्थित है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, प्रसिद्ध वन्य जीव विशेषज्ञ जिन्हें प्रदेश के टाइगर मैन के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों टाइगर मैन के नाम से किसे जाना जाता है? Option number A Kailash ji Sankhla को। बहुत अच्छे से आप इस क्वेश्चन को याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, बनी ठनी चित्रशैली किस क्षेत्र से संबंधित है? तो पहला ही इसका सही ऑप्शन हो जाएगा किशनगढ़। किशनगढ़ से ये संबंधित है बनी ठनी। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जंतर मंतर क्या है? संग्रहालय, विद्यालय, वेधशाला या फिर भूल भुलैया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों जंतर मंतर एक वेधशाला है। सी इसका करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, राजस्थान का सर्वोच्च पर्वत शिखर किस जिले में है? ऑप्शन है सिरोही, उदयपुर, अजमेर या फिर जोधपुर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों जरगा जो है वो सिरोही में स्थित है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, चित्तौड़गढ़ स्थित विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? तो विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था ये पूछा गया। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा राणा कुंभा के द्वारा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, जयपुर शहर की योजना किस वास्तुकार ने बनाई थी? जयपुर शहर की जो योजना है वो किस वास्तुकार ने बनाई थी? कर्नल जेम्स टोड ने, मिर्जा इस्माइल ने, राजकुमार अल्बर्ट ने या फिर विद्याधर भट्टाचार्य ने। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा option number D, Vidyadhar Bhattacharya ने जयपुर शहर की योजना बनाई थी। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, चूहों का मंदिर नाम से विख्यात करणी माता का मंदिर कहाँ पर स्थित है? I think सबको पता होगा, ये बीकानेर के अंदर स्थित है। देशनोक के नाम से इस टाउन को जाना जाता है जहाँ पर चूहों का मंदिर है करणी माता का। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, कुंभलगढ़ दुर्ग की दीवार की लंबाई कितनी है? तो कुंभलगढ़ की जो प्रसिद्ध दीवार है उसकी लंबाई आपको यहाँ पर पूछ ली गई है। इसका सही आंसर हो जाएगा option number B 36 kilometre, 36 kilometre. अगला क्वेश्चन पूछा गया है, त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था का प्रारंभ किसके द्वारा किया गया था? ऑप्शन है मोहनलाल जी सुखाड़िया, पंडित जवाहरलाल नेहरू, जयनारायण व्यास या फिर लाल बहादुर शास्त्री। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B, Pandit Jawaharlal Nehru ने त्रिस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत की थी। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, रचना धरती धोरारी के रचयिता कौन है? Option number A Kanhaiyalal Sethia, Pandit Bharat Vyas, Jayanarayan Vyas या फिर माणिक्यलाल वर्मा। तो धरती धोरा की एक प्रसिद्ध रचना है और ये कन्हैयालाल जी सेठिया की है। और कन्हैयालाल जी सेठिया की जन्मस्थली है सुजानगढ़, राजस्थान। सुजानगढ़ इनका मूल स्थान है। अगला क्वेश्चन पूछा गया, राजस्थान के राजस्थान में कृषक आंदोलन का प्रारंभ किस क्षेत्र में हुआ था? मारवाड़, मेवाड़, मेवात या फिर हाड़ौती। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों मेवाड़ से कृषक आंदोलन की शुरुआत हुई थी। ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सूचना का अधिकार अधिनियम से कौन संबंधित है? गिरजा व्यास, रंजना कुमारी, अरुणा राय या फिर अरुंधति राय। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा option number C, Aruna Rai जो है ये सूचना के अधिकार अभियान से संबंधित है।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था, किस जिले की सीमा मध्य प्रदेश से नहीं लगती है? डूंगरपुर, प्रतापगढ़, झालावाड़ या फिर कोटा। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा डूंगरपुर की जो सीमा है वो मध्य प्रदेश से नहीं लगती है, बाकी सभी की लगती है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, पानी में बर्फ का कितना भाग पानी की सतह से बाहर रहता है? एक बटा आठ, एक बटा ग्यारह, एक बटा दस या फिर एक बटा नौ। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक, ए बट्टा एक बट्टा आठ भाग जो है वो बर्फ का पानी से बाहर रहता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? यूरोप, ऑस्ट्रेलिया, उत्तरी अमेरिका, दक्षिण अमेरिका। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑस्ट्रेलिया जो है ये सबसे छोटा महाद्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, हाल ही में राजस्थान में किस जिले में नर्मदा नदी का पानी नहर से लाया गया है? ये उस टाइम का करंट का क्वेश्चन था, तो इसका सही आंसर आपको बताना है ऑप्शन नंबर डी जालोर, इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, गागरोन का किला किस नदी के किनारे पर स्थित है? पार्वती, चंबल, काली सिंध या फिर बनास। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों काली सिंध जो नदी है इसके ऊपर गागरोन का किला स्थित है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, भारत की आर्थिक नीति कौन बनाता है? स्टेट ऑफ इंडिया, वित्त मंत्रालय, योजना आयोग या फिर भारतीय रिजर्व बैंक। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों भारतीय रिजर्व बैंक आर्थिक नीति बनाता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, यदि टाइगर को आर ई जी I T से अंकित किया जाता है तो Q U A S H I को लिखा जाएगा। इसका सही आंसर मैं बता देता हूँ, ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, रीजनिंग के आपने पूछे गए थे 2013 के पेपर में। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा option number B I H S A U Q इसका बन जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, सब कुछ जानने वाला हेतु एक शब्द होगा, तो सर्वज्ञ, जो सब कुछ जानता है उसको सर्वज्ञ कहा जाता है। ये हिंदी का क्वेश्चन पूछा गया था। अगला क्वेश्चन है, जिस धर्म सॉरी जिसे धर्म में निष्ठा हो उसे हम क्या कहते हैं? धार्मिक, धर्मनिष्ठ, धर्मात्मा या फिर धर्म परायण। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों धर्मनिष्ठ। धर्मनिष्ठ उसको कहते हैं जिसमें जिसकी धर्म में आस्था होती है। अगला क्वेश्चन मैथमेटिक्स का पूछा गया है, यदि एक दीवान और छह गद्दों की कुल कीमत चार हजार आठ सौ रुपये है तथा यदि एक गद्दा तीन सौ में क्रय किया जाता है तो सात दीवानों की कीमत आपको बतानी है। तो पहले हम गद्दों की कीमत लगा लेते हैं, छः इंटू तीन सौ तो आपका हो जाएगा अठारह सौ रुपये। अठारह सौ हम इसमें से माइनस कर देते हैं तो हो जाएगा तीन हज़ार रुपये। तो तीन हज़ार रुपये कीमत होगी एक दीवान की, तो सात की हो जाएगी सात तिरी इक्कीस यानी कि इक्कीस हज़ार रुपये। तो डी इसका सही आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन पूछा गया, निम्न में क्या भिन्न है? लूनी, व्यास, काली सिंधी या फिर सांभर, अलग कौन सा है ये आपको बताना है। I think सबको पता चल गया होगा। ऑप्शन नंबर डी जो है ये इनमें अलग है, सांभर ये एक झील है जहाँ से नमक उत्पादन होता है। अगला क्वेश्चन पूछा गया था, निम्न में क्या विसंगत है? विसंगत आपको बताना है, पेन ड्राइव, सीडी, माउस या फिर डीवीडी। तो इसका दोस्तों सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, माउस जो है ये भिन्न है, बाकी सभी में क्या स्टोरेज किया जाता है। अगला क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन पूछा गया था, राजस्थान की जनसंख्या 2001 की जनगणना में 5.56 करोड़ थी तथा वर्ष 2011 में जनसंख्या छः करोड़ छियासी लाख इक्कीस हज़ार बारह हो गई। जनसंख्या में कितनी बढ़ोतरी हुई ये आपको बताना है। एक तरह का मैथमेटिक्स का ये क्वेश्चन हो गया, इसका ए है जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, एक करोड़ इक्कीस लाख इक्कीस हज़ार बारह की वृद्धि हो गई थी। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो, पसंद आया हो तो लाइक करना और चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां से ज्वाइन कर लेना ताकि आपको PDF, MCQ, important question, current GK ये सभी चीज़ें मिलती रहे। ये दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।